सारनाथ से प्राप्त मौरी स्तंब शीर्स जो की आम तोर से सिंग सीर्स के रूप में जाना जाता है मौरे कालीन मूर्तिकला परंपरा का बेहतरी उदारान प्रस्तुत करता है यह सारनाथ में बुद्ध द्वारा प्रथम धर्म उपदेश या धर्म चक्र प्रवर्तन की एतिहासिक घटना की स्मृति में असोग द्वारा निर्मित किया गया था चीर्स भाग मौर रूप से पांच घटक भागों से मिलकर बना हुआ था आईए उन पांच घटक भागों को यहां पर देखते हैं पहला इस्तंब एस्तिक जो अब कई हिस्सों में तूट गया है दूसरा पूर्ण घट या अवांग मुखी कमल का आधार तीसरा पूर्ण घट के उपर गोल अंड या चोकी जिस पर चार जानवर दक्षिडा वर्त दिसा में आगे बढ़ते हुए प्रतीत होते हैं इसके साथ ही चार राशी सिंग की आकरतियां जो एक दूसरे से पीठ सटाए हुए उकडू अवस्था में बैठे हुए हैं इन सिंगों के मस्तक पर एक मुकुट तत्व धर्म चक्र एक बड़ा पहिया भी इस इस्तंब का एक हिस्सा था हलाकि यह पहिया अब तूटी हुई हालब में पड़ा हुआ है इसके अलावा और भी कई महत्पूर बिंदु हैं जैसे चक्र यानि की पहिया और अवांग मुखी कमल आधार को छोड़कर सीर्स को भारत की रास्टी परती के रूप में अपनाया गया है यह भी कई बार परिक्षा में प्रश्ण बना हुआ है यह सारनात का अशोक तिर्ष सिस्तंभ है उसमें से किस भाग को छोड़कर के सेस को रास्टी चिंद के रूप में अपनाया गया है तो चक्रियानी की पहिया और अवांग मुखी कमल की जो आधार को छोड़ करके सेशकु भारत की राश्टी परती के रूप में अपनाये गया मूर्तियों की सतह पर चमकदार पॉलिस है जो मौरे कला की मतपूर्ण भी सेशता है इस्तंब के गोल अंड या फलक पर चार छोटे धर्म चक्र चारो दिसाओं में उत्किर्ण है जिनमें 24 तीलिया है इस बात को आप देख सकते कई बार पेपर में पुझा गया है कि कितनी तीलिया है? 24 तीलिया है इसके साथी साथ एक बैल, एक घोड़ा, एक हाथी और एक सेर की आकरती प्रतेक चक्र के बीच में बारी की से उत्किर्ण है आप देखेंगे एक बैल, एक घोड़ा, एक हाथी और एक सेर कई बार पूछा जाता है प्रतेक चक्र के बीच में बारीकी से उत्केड है चक्र का अंकन संपूर्ण बौध कला में धर्म चक्र के प्रदर्शन के रूप में महत्वपूर्ण हो जाता है यहाँ पर इस image में आप देख पा रहे हैं सारनात सिंग सिर्स इसके साथी साथ लौरिया नंदनगड का सिंग सिर्स यह एकास उन पत्थर का बना हुआ है यह पूरा का पूरा एक ही पत्थर है एक ही पत्थर पर बना हुआ है और सिर्स पर आप देखेंगे कि जो चार सिंग दिखाई दे रहे हैं वह देखने को तो तीन ही दिखते हैं लेकिन हैं उसमें चार क्योंकि एक दूसरे से पीट सटे हुए आकार में बैठे हुए आईए अन्य महारपूर्ड बिल्दों पर परिचर्चा करते हैं अब मौरे काल के अंतरगत बने इस्तुब और इस्तुब निर्मार की परंपरा पर भी हम विश्दित ब्याक्या करेंगे